That I can't keep out, got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay, replay.
Yeah, I see a legend in the making. I see the throne is for the taking. Don't care who's that, I'ma make it vacant. Always been me, ain't never changing. Speaking out cause I just chill by my lonely. Run it up and get the back on my dolly. I told her go ahead, pour it up with the codeine, yeah.
Okay okay, तो इस टॉपिक पर मैं बहुत सारे रिसर्च कर चुका हूँ, उसके बाद इस पोजीशन पे आया हूँ तुम्हारे लिए एक बेस्ट Sensitivity लेके। और हमारे ऑल वीडियो Sensitivity के ही ऊपर है, पर मैं अब से अपना टॉपिक चेंज करने वाला हूँ Sensitivity के साथ साथ कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स और कुछ एंजॉयमेंट। तो अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, क्या कर रहे हो? बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस मिस करने वाले हो, सब्सक्राइब कर लो अभी। ओके, तो हमारा टॉपिक है Sensitivity. इस रैम देखो, सही Sensitivity रखना एक बहुत अच्छी समझदारी है जो इंटेलिजेंट लोग ही करते हैं, जो प्रो लेजेंड लोग करते हैं। पर अगर आप लोग ऐसा कुछ नहीं करते तो आप वही थोड़े से नीचे नूब की कैटेगरी में आते हो। नूब मतलब वो वाला नूब नहीं, बट नूब। अब इसे तुम समझना। मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा Sensitivity लेके आ चुका हूँ जो तुम्हारे गेम को लिटरली बोल रहा हूँ इम्प्रूव करने वाला है। Sensitivity को सीधा सीधा देखते हैं, ज़्यादा बकवास ना करके, क्योंकि आज की ऑडियंस ज़्यादातर फास्ट हो गई है। थोड़ा सा भी मैं कुछ बोलूँगा वीडियो स्किप हो जाएगा, I know, इसीलिए थोड़ा जल्दी कर रहा हूँ। और वीडियो भी ज़्यादा लंबा नहीं है, तीन मिनट का वीडियो है, पूरा वॉच कर लो। Sensitivity Sensitivity में general, red dot, two X, four X, sniper and free look होता है, इतना तो सभी को मालूम है, पर इसका यूज क्या है किसी को नहीं पता, इसीलिए तुम लोग सही Sensitivity नहीं रख पाते हो। अब जनरल Sensitivity को ही ले लो, इससे मूवमेंट पूरा कंट्रोल होता है, इवन इससे हेडशॉट भी इसी में टिका हुआ है। जनरल ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जनरल Sensitivity. रेड डॉट क्या करता है, तुम्हारा एम है, तुम लोग फायर करते हो उतने समय तुम्हें हेडशॉट मारने में हेल्प करता है, एनिमी के बॉडी पर एम लाने का, जिससे हमारा बुलेट एनिमी को छू पाता है। टू एक्स, फोर एक्स ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर तुम लोग इन स्कोप हेडशॉट मारना जानते हो तो ये two scope and four scope बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इसमें मैंने पूरा समझाया है इन स्कोप हेडशॉट कैसे मारते हैं। एनीवेज, तो इसे तुम लोगों को सही से रखना पड़ेगा क्योंकि ये हेडशॉट मारते टाइम बहुत ज़्यादा काम आता है जब इन स्कोप रखोगे तब। स्नाइपर स्कोप, स्नाइपर स्कोप को अभी मैं उतना ट्राई नहीं किया हूँ, लेकिन नेक्स्ट वीडियो में तुम लोग को अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, ये गारंटी लेता हूँ मैं। फ्री लुक, फ्री लुक ये जो आंख वाला होता है साइड में, ये है फ्री लुक। इसका Sensitivity बढ़ जाता है अगर तुम लोग इसे इंक्रीज करते हो, अगर कम रखोगे तो इसका Sensitivity लो हो जाएगा। तो कुछ ऐसा है Sensitivity, तो इसे परफेक्ट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है अगर तुम लोग एक हेडशॉट प्लेयर बनना चाहते हो। इतना मेहनत करके तुम्हारे लिए वीडियो बनाना हो, लिटरली पूरा पसीना पसीना हो गया मैं। फैन वगैरह सब बंद है क्योंकि नॉइस मत आए करके सब बंद करके वीडियो बनाना पड़ता है। और तुम लोग एक लाइक और सब्सक्राइब नहीं कर सकते क्या यार, कर दिया करो ब्रो। एनीवेज, Sensitivity देखते हैं। Sensitivity सही होना चाहिए, मैं तुम लोग को सही से समझा तो दिया हूँ, पर तुम लोग रखते हो या नहीं रखते हो वो तुम्हारे ऊपर है। तो ये Sensitivity मैं तुम्हारे लिए रिसर्च करके लाया हूँ। ये दो Sensitivity हैं जो काफ़ी ज़्यादा वर्क कर रहे थे इस रैम फोन। तो इसे एक बार अपने मोबाइल फ़ोन में पेस्ट करना, then game play करना। और एक मैं सच्चाई बता देता हूँ, पूरे free fire कम्युनिटी कोई भी Sensitivity बताता है या कोई भी सेटिंग, उसमें कोई भी गारंटी नहीं होता कि तुम्हारा हेडशॉट लगेगा या नहीं लगेगा, या कुछ ट्रिक बताया हो वो वर्क करेगा या नहीं करेगा। वो उसके फ़ोन में वर्क कर लेता है तभी वो बता देता है। बाई चांस अगर तुम्हारे फ़ोन में ये Sensitivity वर्क नहीं करता तो कमेंट कर देना एक बार, मैं कुछ और जुगाड़ करूँगा तुम्हारे लिए। यस, I hope तुम लोग समझ गए होगे। वीडियो को यहीं एंड करते हैं, वीडियो को लंबा खींचने की कोई ज़रूरत नहीं है। Thank you, like कर देना अगर वीडियो अच्छा लगे, और चैनल को सब्सक्राइब करना चाहो आपकी मर्जी। Thanks for watching.